तो आज की वीडियो आप यहाँ पे देख रहे हो, मेरे यहाँ पे हाथों में दो फ़ोन्स अवेलेबल हैं, iQOO 9T और ये है यहाँ पे हमारे पास OnePlus का यहाँ पे 10T। तो दोनों ही फ़ोन्स की मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं आपके लिए। मैंने आपके लिए यहाँ पे परफॉर्मेंस टेस्ट बनाया है, आपके लिए स्पीड टेस्ट बनाया है, आपके लिए बैटरी का जो यहाँ पे चार्जिंग टेस्ट है वो भी मैंने आपको दिखाया, अनबॉक्सिंग की है दोनों फ़ोन्स की। तो ये सारी वीडियोस आपके लिए बनाई हैं। आई बटन में मैं लिंक दे दूँगा, आप चेकआउट कर सकते हो जाके। बहुत इंटरेस्टिंग कंटेंट यहाँ पे क्रिएट हुआ है इन दोनों फ़ोन्स की वजह से, तो आप वो ज़रूर यहाँ पे एक बार चेक करके आएँ ताकि आपको ये वाली वीडियो थोड़ी सी ज़्यादा अच्छे समझ आ सके। तो अभी यहाँ पे जो ये वीडियो बन रही है, यहाँ पे मेरा इसको बनाने का जो मकसद है वो है यहाँ पे इनके OS के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देना, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो OnePlus का यहाँ पे Oxygen OS बहुत पसंद करते हैं क्योंकि उनको ब्लोटवेयर बिल्कुल पसंद नहीं है और एक क्लीन OS की यहाँ पे खोज करते हैं, तो वो OnePlus की तरफ जाते हैं। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट वो ये भी जानते हैं कि जो यहाँ पे कलर OS है उसके साथ मर्ज हो चुका है, तो वो Oxygen OS एक वो स्किन ही रह गई है ऊपर, बाकी पीछे से वो वही यहाँ पे कलर OS वाला काम यहाँ पे करता हुआ दिखता है OnePlus। वहीं दूसरी साइड के ऊपर हमारे पास यहाँ पे जो OS मिलता है यहाँ पे iQOO वाले डिवाइस में, या मैं बोलूँ Vivo वाले डिवाइस में, इनमें मिलता है Funtouch OS। तो Funtouch OS बहुत इंप्रूव कर चुका है पहले के मामले से। पिछले साल भी मैंने एक वीडियो दी थी यहाँ पे Oxygen OS versus यहाँ पे Funtouch OS, तो उसमें भी आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की थी मैंने। और इस वीडियो में आपको मैं इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा कि जो बंदे यहाँ पे सोच रहे हैं कि हमने OnePlus इसलिए लेना है क्योंकि उसमें Oxygen OS है, तो एक बार यहाँ पे Funtouch OS को भी देख लीजिए। आपको ऐसा कुछ यहाँ पे फील नहीं आएगा कि आप कोई यहाँ पे बग्गी या फिर आप कोई बहुत ही ओवरलोडेड यहाँ पे OS चला रहे हो कि हाँ भाई फ़ोन हैंग हो रहा है, ये चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलेंगी इस OS में। ब्लोटवेयर्स की भी बात करेंगे आगे। तो ये वीडियो बेसिकली यहाँ पे Oxygen OS versus Funtouch OS होने वाली है। हालांकि ये मुझे भी पता है और आपको भी पता है कि इन दोनों का यहाँ पे कोई यहाँ पे कंपटीशन नहीं है, क्योंकि Oxygen OS है क्योंकि काफ़ी पुराना हो चुका है, तो इसकी फ़ैन फॉलोइंग बोल सकते हो या फिर जो इनकी यूज़र है बहुत यहाँ पे ज़्यादा क्वांटिटी में, ज़्यादा नंबर ऑफ क्वांटिटी में अवेलेबल है, तो इसीलिए यहाँ पे जो पलड़ा है Oxygen OS का ही हमेशा भारी रहता है। लेकिन स्टिल यहाँ पे Funtouch OS काफ़ी अच्छा काम करती है ये पिछले 1-2 साल से, जिसको मैं यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहा हूँ। मैं इसको पर्सनली इसको यूज़ करता हूँ, तो मुझे यहाँ पे पता है कि क्या यहाँ पे काम किया गया Funtouch OS में भी। तो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मिलने वाली हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम ब्लोटवेयर से। तो जैसे कि मैंने अभी तो यहाँ पे काफ़ी सारी ऐप्स इंस्टॉल कर रखी हैं, आपने यहाँ पे देख ही लिया होगा। दोनों ही फ़ोन में मैंने अप्रॉक्सीमेटली 170 के करीब यहाँ पे ऐप्स इंस्टॉल कर रखी हैं। लेकिन जब मैं इनकी अनबॉक्सिंग कर रहा था तब की वीडियो आपको दिखाता हूँ, वन बाय वन करके आप चेकआउट करो। यहाँ पे ब्लोटवेयर के नाम के ब्लोटवेयर के ऊपर आपको क्या कुछ देखने को मिलता है। वहीं अगर मैं Oxygen OS की बात करता हूं तो Oxygen OS में आपको किसी भी तरह का ब्लोटवेयर वगैरह देखने को नहीं मिलता। नेटफ्लिक्स वगैरह आपको देखने को मिल जाती है, वो तो आप वैसे भी इंस्टॉल करोगे तो वो चीज़ यहाँ पे हो जाती है। मतलब ब्लोटवेयर के मामले में ब्लोटवेयर फ्री OS आप इसको बोल सकते हो, लेकिन यहाँ पे कलर OS के साथ मर्ज है तो वो चीज़ भी आप यहाँ पे ध्यान में रखिएगा। लेकिन आपको वो यहाँ पे मौज टकाटक वगैरह वाली वो वाहियात सी ऐप आपको देखने को नहीं मिलती है, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी हो जाती है। वहीं दूसरी साइड अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे iQOO 9T के यहाँ पे यहाँ पे ब्लोटवेयर्स की, तो इसमें आपको ब्लोटवेयर के नाम के ऊपर जो मुझे यहाँ पे एक्स्ट्रा लगे थे, जो मुझे मैंने यहाँ पे डिलीट भी किए थे, वो यहाँ पे थे बाईजूस वाली ऐप जो मैं यूज़ नहीं करता हूँ। इसके बाद यहाँ पे एक दो ऐप्स और थी जो मैं नहीं यूज़ करता था, लेकिन वो बाकी लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। ब्लोटवेयर के नाम पे मुझे यहाँ पे बाईजूस देखने को मिला है। इसके अलावा अमेज़न की ऐप है, आपको नेटफ्लिक्स की ऐप देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आपको यहाँ पे इक्का दुक्का ऐप देखने को मिलती है। लेकिन जो यहाँ पे पिछली बारी जो हमने लास्ट फ़ोन अनबॉक्स किया था यहाँ पे iQOO वाला, उसमें हमें यहाँ पे MX टकाटक या फिर मैं बोलूँ जोश, ऐसी ऐप देखने को मिलती थी, वो अब यहाँ पे डिलीट हो चुकी हैं। उनको पता चल गया है कि हाँ भी जो कस्टमर है वो 50,000 के अराउंड जो फ़ोन लेता है उसको यहाँ पे ब्लोटवेयर पसंद नहीं है, तो उन्होंने यहाँ पे फीडबैक के ऊपर काम किया है। ये सिर्फ मेरी फीडबैक नहीं है, ये जितने भी यहाँ पे क्रिएटर हैं सभी यहाँ पे ब्लोटवेयर को पसंद नहीं करते हैं, तो वो सभी अपनी फीडबैक देते हैं। तो iQOO ने वो फीडबैक एटलीस्ट यहाँ पे सुनी है, तो ब्लोटवेयर काफ़ी कम हो गए हैं। मुझे यहाँ पे हॉट ऐप और हॉट गेम्स यहाँ पे देखने को ज़रूर मिली थी स्टार्टिंग में, लेकिन मैंने आपको बताया था उस वीडियो में भी कि आपको उसको बंद करने का बहुत अच्छा यहाँ पे तरीका है, आप यहाँ से उसको ऑफ या ऑन कर सकते हो, तो ये यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे बन जाता है। ये चीज़ यहाँ पे है यहाँ पे ब्लोटवेयर के बारे में। तो ब्लोटवेयर इस बार यहाँ पे काफ़ी कम कर दिए हैं। तो अगर आप ब्लोटवेयर के बारे में यहाँ पे थोड़ा सा भी आप परेशान हो रहे हो तो एक ही क्लिक में अनइंस्टॉल कर सकते हो सारे ब्लोटवेयर्स को, और यहाँ पे बहुत ही कम मात्रा में मिलते हैं। तो FunTouch OS आप बोल सकते हो कि OnePlus की तरह इसमें भी ब्लोट फ्री एक्सपीरियंस आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि इस ब्लोटवेयर वाले अगर मैं पूरे यहाँ पे डिपार्टमेंट की बात करूँ, डेफिनेटली Oxygen OS यहाँ पे बड़े अंतर से यहाँ पे जीतता हुआ दिखता है। तो आगे यहाँ पे एक एक करके मैं आपको इसका कैमरा वाला एक आपको दिखा देता हूँ पूरा पूरा इंटरफेस कैसा है। तो ऐसे आपको यहाँ पे कैमरा का इंटरफेस देखने को मिलता है। इसकी शटर स्पीड यहाँ पे देख लीजिए, आपको मैं दिखा देता हूँ, बहुत अच्छे से यहाँ पे तेज़ी से क्लिक करता है because of यहाँ पे Snapdragon 8 Plus Gen 1। यहाँ पे आपको वीडियो का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपको नाइट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, आपको यहाँ पे सेल्फी का ऐसा कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और ऊपर आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो सेटिंग्स, यहाँ पे वाटरमार्क की सेटिंग्स, यहाँ पे ग्रिड की, यहाँ फ्लिप सेल्फी का ऑप्शन मिल जाता है, और यहाँ पे 10 बिट कलर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, और फोकस लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। मतलब काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है सेटिंग्स में। और ऊपर वाली सेटिंग में दिखाऊँ, यहाँ पे HDR का ऑप्शन मिलता है। HDR को आप ऑटो या फिर कुछ भी कर सकते हो यहाँ पे HDR के साथ। यहाँ पे फ्लैश का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसमें आपको ये ऐसे कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। और अगर मैं वीडियो की बात करूँ तो यहाँ पे वीडियो में आपको वही 1080 4K वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, 720 का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो ये सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर आप यहाँ पे 4K से यहाँ पे 1080 करते हो, यहाँ पे FPS का भी ऑप्शन मिलता है। तो ऐसा कुछ आपको इंटरफेस देखने को मिलता है। आगे मैं बात करता हूँ मोर की, तो मोर में आपको जो ऑप्शन देखने को मिलते हैं उनकी बात कर लेते हैं। प्रो मोड के ऊपर यहाँ पे जाते हैं तो प्रो मोड में आपको यहाँ पे ऐसी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। प्रो मोड यहाँ पे सिर्फ आपको फोटोग्राफी में देखने को मिलता है। आगे मैं यहाँ पे मोर वाले ऑप्शन की बात कर रहा हूँ, आपको पैनोरामा देखने को मिल जाता है, मैक्रो देखने को मिल जाता है, और यहाँ पे मूवी वाला मोड देखने को मिल जाता है, स्लो मो, टाइम लैप्स, लॉन्ग एक्सपोजर और इसके साथ यहाँ पे ड्यूल व्यू वीडियो और यहाँ पे टिल्ट शिफ्ट, ऐसे कुछ देखने को मिल जाता है। और ये ड्यूल वीडियो आपको मैं दिखाता हूँ, ऐसा कुछ इंटरफेस है इसका। तो ये चीज़ यहाँ पे ऐसे देखने को मिल जाती है। तो इसको आप अपनी मर्जी से यहाँ पे आप स्विच कर सकते हो, यहाँ पे रेक्टेंगल बना सकते हो। ये वाली चीज़ यहाँ पे ज़्यादा अच्छी लगती है मुझे, तो आने वाली वीडियो में शायद मैं इसका इस्तेमाल करके एक आध वीडियो यहाँ पे शूट करूँगा। तो ये यहाँ पे कैमरा का यहाँ पे सारा डिपार्टमेंट है। iQOO वाला जो कैमरा है उसके बारे में दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे आपको नाइट मोड देखने को मिल जाता है, यहाँ पे पोर्ट्रेट देखने को मिल जाता है। तो पोर्ट्रेट के लिए अलग से एक यहाँ पे सेंसर यूज़ किया गया है जिसमें आप 2x के ऊपर बहुत अमेजिंग पोर्ट्रेट्स ले सकते हो। आप कैमरा वाली वीडियो में मैंने बताया था, अगर वो कैमरा वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो भी देख के आएँ। आगे यहाँ पे फोटोज़ के ऊपर बात करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपको HDR का मोड देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको वही सुपर मैक्रो ऑटो का ऑप्शन मिलता है। जब भी मैं यहाँ पे क्लोज लेके जाऊँगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये क्या करता है, कैमरा को शिफ्ट कर देता है। अभी आपको दोबारा दिखाता हूँ, ये यहाँ पे नॉर्मल में आ चुका है और अभी आप ध्यान से देखना, यहाँ पे जब मैं थोड़ा और क्लोज लेके आऊँगा अब ये चेंज हो गया। तो ये भी आपके लिए ऑप्शन अवेलेबल है, इसको ऑफ भी कर सकते हो। आगे आपको मैं दिखाता हूँ और क्या चीज़ें मिलती हैं। ये आप देख सकते हो, यहाँ पे फ्रेम लाइन्स का ऑप्शन मिल जाता है, लेवल को आप सेट कर सकते हो, इसके अलावा इफेक्ट भी यहाँ पे लगा सकते हो और यहाँ पे मोशन को ऑटो फोकस कर सकते हो। तो इसके अलावा आपको मैं वीडियो में सेटिंग दिखा देता हूँ। यहाँ पे वही 1080, 4K, 720, 60 FPS सारा कुछ आपको देखने को मिलता है। तो ऐसा कुछ यहाँ पे इंटरफेस है। और मोर की बात करते हैं तो मोर में यहाँ पे डेडिकेटेड एक 50 मेगापिक्सल का एक आपको ऑप्शन मिलता है, पैनोरामा का ऑप्शन मिलता है, स्लोमो का ऑप्शन मिलता है, time lapse, pro mode, ultra HD, document को आप यहाँ पे स्कैन कर सकते हो, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। प्रो, स्पोर्ट्स और ड्यूल व्यू। ड्यूल व्यू मैंने आपको उसमें भी दिखाया, इसमें भी दिखा देता हूँ एक बार। ऐसा कुछ यहाँ पे ड्यूल व्यू है, सर्कल में देखने को मिल जाता है, हार्ट में देखने को मिल जाता है। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। और यहाँ पे जो प्रो मोड है मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो प्रो मोड आपको यहाँ पे फोटो में देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे जो प्रो मोड दिया गया है iQOO का, उसकी खास बात यह है कि आप वीडियो वाले कैमरा, तो आप वीडियो वाले मोड में भी प्रो मोड को यूज़ कर सकते हो। तो ये चीज़ OnePlus में नहीं देखने को मिली है। और जो प्रो मोड है आप यहाँ पे अल्ट्रा वाइड में भी यूज़ कर सकते हो और यहाँ पे 2x के जो इनका लेंस है सेपरेट यहाँ पे सेंसर दिया गया है, उससे भी यहाँ पे प्रो मोड में शूट कर सकते हो, 1x में तो कर ही सकते हो। मतलब तीनों सेंसर जो दिए गए हैं उनसे हम यूज़ कर सकते हैं प्रो मोड को। तो ये काफ़ी आपके लिए हैंडी हो जाएगा अगर आप वीडियोग्राफी करते हो, तीनों ही मोड्स को चूज़ करके यहाँ पे प्रो मोड। ये चीज़ यहाँ पे iQOO definitely यहाँ पे काफ़ी अच्छा काम करता हुआ दिखता है। तो दोनों को ही मैंने यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट कर रखा है, जो भी इनके सॉफ्टवेयर अपडेट आए थे। दोनों में android 12 का सपोर्ट देखने को मिलता है। आपको एक बार नोटिफिकेशन पैनल दिखा देता हूँ। वन क्लिक में आपको ऐसा कुछ पैनल देखने को मिलता है और नीचे आपको दिखाता हूँ ये चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। तो सारा आप यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हो, काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। जितने भी ऑप्शन है आप यहाँ पे अपनी मर्जी से यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो, इतने आपको ऑप्शन में देखने को मिल जाएंगे। तो यानी कि जो नोटिफिकेशन वाला पैनल है उसमें आपको काफ़ी हद तक सिमिलर सा यहाँ पे काम देखने को मिलता है। आगे सेटिंग में यहाँ पे मैं जाता हूँ, दोनों की सेटिंग के ऊपर बात करते हैं वन बाय वन। देखो वाईफाई वाली सेटिंग तो सेम रहेगी, मोबाइल नेटवर्क वाली सेटिंग भी बिल्कुल सेम रहेगी, ब्लूटूथ और कनेक्टिविटी यहाँ पे काफ़ी हद तक सेम रहने वाली है। लेकिन आप यहाँ पे जो आपको फ़र्क देखने को मिलेगा तो वो आपको फ़र्क देखने को मिलेगा यहाँ पे पर्सनलाइजेशन में। सबसे पहले तो यहाँ पे OnePlus के हम अबाउट सेक्शन में जाते हैं। यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ आपको रैम एक्सटेंड का कितना ऑप्शन मिलता है।
तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि इसमें आपको 5 GB तक की रैम एक्सपेंशन देखने को मिल जाती है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। आप यहाँ पे 2, 3 और 5 का ऑप्शन चूज़ कर सकते हो रैम एक्सपेंशन के लिए। जैसे मैं आपको बता रहा था कि सॉफ्टवेयर अप टू डेट है, तो ऐसा कुछ आपको अबाउट वाले सेक्शन में देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर मैं iQOO 9T वाले अबाउट सेक्शन की बात करता हूँ तो इसमें आपको जो रैम का एक्सपेंशन मिलता है सबसे पहले वो देख लेते हैं। इसमें आपको आप यहाँ पे चेक कर सकते हो up to 4 GB RAM can be extended, तो यानी कि 1 GB कम यहाँ पे एक्सटेंड कर सकते हो। android 12 का सपोर्ट मिलता है, दोनों यहाँ पे सेम यहाँ पे android 12 के ऊपर रन कर रहे हैं। यहाँ पे FunTouch OS 12 का आपको सपोर्ट देखने को मिलता है। और साथ ही आपको यहाँ पे मैं एक और चीज़ यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि जो एंड्रॉयड अपडेट्स हैं वो दोनों ही डिवाइसेस में, जैसे OnePlus की बात करता हूँ तो OnePlus में भी 3 साल का मिलना है और iQOO 9T में भी आपको यहाँ पे 3 साल का अपडेट देने वाले हैं। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी हो जाती है। और 3 साल का मतलब ये नहीं है कि आपको यहाँ पे लेट मिलेंगे। जैसे iQOO 9T की यहाँ पे जो स्पीड है अपडेट्स की बहुत फास्ट आने वाली है, जैसे iQOO की डिवाइस देती हैं। वहीं OnePlus के में थोड़ा सा मुझे दिक्कत आ रही है। जैसे एग्जांपल लेते हैं 9RT की, तो 9RT में जो अपडेट है वो बहुत लेट आया है android 12 का, तो उससे काफ़ी सारे कस्टमर परेशान भी हुए थे। तो जो स्पीड होती थी पहले Oxygen OS में अपडेट्स की वो थोड़ी सी कम हो गई है। तो 3 साल का अपडेट यहाँ पे OS का और 4 साल का सिक्योरिटी अपडेट्स यहाँ पे दोनों डिवाइसेस में देखने को मिल जाएंगे। आगे कुछ यहाँ पे एक्स्ट्रा फीचर्स की बात कर लेते हैं जो दोनों डिवाइस में आपको देखने को मिलते हैं। जैसे यहाँ पे OnePlus की बात करता हूँ तो OnePlus में यहाँ पे पर्सनलाइजेशन का यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है। इसको यहाँ पे मैं एक बार चला के दिखा देता हूँ आपको। तो ये देखिए यहाँ पे आप अपने वॉलपेपर चूज़ कर सकते हो, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले सेट कर सकते हो। कैनवस मोड मुझे यहाँ पे काफ़ी पसंद है, एक बार मैं आपको चेक करवा देता हूँ कैसा यहाँ पे इसका मोड है ये दिया हुआ। तो जैसे मैंने इस फोटो को यहाँ पे कैनवस बनाना है तो मैं इसको क्लिक करूँगा और एक कैनवस जनरेट कर देगा। तो ये चीज़ यहाँ पे काफ़ी अच्छी लगती है लॉक स्क्रीन के ऊपर। तो ये इसने ऑटोमेटिकली यहाँ पे कैनवस बना दिया है। तो इसको एक अगर मैं यहाँ पे किसी भी कलर में यहाँ पे चूज़ कर सकता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे रेड कलर चूज़ करता हूँ, स्टाइल भी यहाँ पे किसी भी तरह का यहाँ पे चूज़ कर सकता हूँ और यहाँ पे इरेजर भी यूज़ कर सकता हूँ। मतलब काफ़ी सारे फीचर दिए गए हैं। अभी मैं इसको यहाँ पे एक बार प्ले कर देता हूँ। तो अब जब भी यहाँ पे ऑलवेज ऑन स्क्रीन आएगी तो ऐसा कुछ मेरा यहाँ पे एक कैनवस बना हुआ दिख जाएगा। तो ये चीज़ यहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी है as compare to iQOO 9T। अगर मैं यहाँ पे और चीज़ दिखाऊँ आपको, बिटमोजी भी आपको देखने को मिल जाएंगी, तो आप किसी भी तरह का आप डाउनलोड करके यहाँ पे लगा सकते हो। तो इसके अलावा आपके लिए यहाँ पे तरह तरह के ऑप्शन अवेलेबल हैं, आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो, आपकी मर्जी है। लेकिन मुझे यहाँ पे कैनवस वाला ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैं इसको यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। तो इसके अलावा आपको मैं और कस्टमाइजेशन दिखा देता हूँ। थीम्स के ऊपर जाएंगे तो थीम्स भी आपको काफ़ी तरह की देखने को मिल जाती हैं। थीम स्टोर यहाँ पे दिया गया है, थीम्स चूज़ कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे क्विक सेटिंग के ऊपर जाते हैं, मैं यहाँ पे जो नोटिफिकेशन बार रहती है उसके जो यहाँ पे आइकन रहते हैं उनको भी मैं यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ और मैं फॉन्ट और डिस्प्ले साइज़ को भी यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे फिंगरप्रिंट का एनिमेशन रहता है, वो यहाँ पे 7 तरह के दिए गए हैं, कोई भी यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। Let's say यहाँ पे मैंने ये चूज़ किया है तो वो यहाँ पे आपको ऐसा कुछ देखने को मिलेगा। मैं दिखा देता हूँ आपको, ये देखिए यहाँ पे।
तो ये यहाँ पे ऐसा कुछ देखने को मिल रहा है। आगे आपको मैं दिखाना चाहता हूँ यहाँ पे एक लाइट को, जो साइड में आपको एक नोटिफिकेशन लाइट देखने को मिलेगी। जब आपकी नोटिफिकेशन आएगी तो इसको मैं रेड करके यहाँ पे छोड़ देता हूँ, तो ये भी एक काफ़ी अच्छा यहाँ पे फीचर हो जाता है। तो इसके अलावा यहाँ पे बाकी चीज़ें काफ़ी हद तक सेम रहती हैं सेटिंग्स में। अभी मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ iQOO वाले डिवाइस की यहाँ पे सेटिंग्स। तो इसमें आपको देखते हैं क्या पर्सनलाइजेशन चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो इसमें यहाँ पे डायनामिक इफेक्ट करके यहाँ पे चीज़ें आती है। तो इसमें आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे यहाँ पे एम्बिएंट लाइट आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में अगर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ देखने को मिलती हैं। तो ये देखिए यहाँ पे अगर कॉल आएगी तो ऐसा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इसको मैं चेंज कर सकता हूँ अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। तो जैसे लाइक मैं इसको यहाँ पे कलर भी कर सकता हूँ, इसकी मैं यहाँ पे विड्थ इंक्रीज़ कर सकता हूँ, ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज़ कर सकता हूँ। तो जो भी आपका दिल करे आप कर सकते हो। इसके अलावा आपको मैं दिखाना चाहता हूँ यहाँ पे नोटिफिकेशन के ऊपर भी वैसे ही आप सेटिंग कर सकते हो। आगे मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ आपको और क्या ऑप्शन मिलता है। होम स्क्रीन का यहाँ पे एनिमेशन देखने को मिलेगा कि आप होम स्क्रीन आपको कैसी यहाँ पे एनिमेशन प्रोवाइड करें, तो ये भी आपके लिए यहाँ पे ऑप्शन अवेलेबल है। तो इसके अलावा होम स्क्रीन के ऊपर जब हम एंटर करते हैं तब आपको कैसा एनिमेशन चाहिए, तो ये यहाँ पे फिंगरप्रिंट वाला ऑप्शन है कि आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट के ऊपर कौन सा यहाँ पे लोगो चाहिए। जैसे मैं अभी यहाँ पे अगर इसको चूज़ करता हूँ तो फिंगरप्रिंट वाला यहाँ पे जो लोगो जो बन के आएगा वो ऐसा कुछ यहाँ पे आएगा। मैं आपको एक बार अप्लाई करके दिखा देता हूँ, तो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, ये ऐसा कुछ यहाँ पे बन के आ रहा है। तो आप अपनी मर्जी से यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। इसके अलावा फिंगरप्रिंट का जो एक एनिमेशन रहता है वो कैसा चाहिए वो भी मैंने आपको OnePlus में दिखाया था। इसमें भी यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो जैसे मैं इसको चूज़ करता हूँ तो जब फिंगरप्रिंट यहाँ पे अनलॉक होगा तो आप यहाँ पे चेक कीजिएगा, ऐसा कुछ ऑप्शन देखने को मिलता है। आगे यहाँ पे फेशियल के लिए आपको जब आप फेस अनलॉक करते हो तो आपको कैसा यहाँ पे एनिमेशन चाहिए वो भी आपके लिए अवेलेबल है। चार्जिंग के लिए कौन सा एनिमेशन चाहिए वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। इसके अलावा USB जब इंसर्ट करते हो तो यहाँ पे कैसा चाहिए, स्क्रीन ऑन ऑफ एनिमेशन कैसा चाहिए, तो आप ऐसे कुछ यहाँ पे कस्टमाइजेशन कर सकते हो Funtouch OS में। लेकिन आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप बहुत ही कोई हैवी सा एक OS चला रहे हो। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। ये चीज़ें देखने के बाद यहाँ पे Funtouch OS से मुझे किसी भी तरह का कोई बग देखने को नहीं मिलता है ज़्यादा। लास्ट टाइम की बात करता हूँ, पिछले साल एक बग था, जैसे किसी कॉल आती थी तो जो फिंगरप्रिंट वाला ये यहाँ पे ये लोगो बना हुआ है ये भी कॉल के ऊपर यहाँ पे आना शुरू हो जाता था। लेकिन अब जब कॉल आती है वो चीज़ नहीं है। मतलब यहाँ पे जो काम करती हैं कंपनीज, iQOO ने भी काम किया है, जो बग्स हमने रिपोर्ट किए थे वो सारे यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश की है। अभी एक बग यहाँ पे मुझे दिखा है, वो उसके बारे में बात करता हूँ। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैं कुछ भी क्लिक नहीं कर रहा तो यहाँ पे आपको 60 देखने को मिल रहा है, 60 यहाँ पे हर्ट्स के ऊपर चल रहा है। जब मैंने इसको क्लिक किया 120 हो गया। मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है, कोई UI में कोई यहाँ पे लैग देखने को नहीं मिलता, लेकिन मैंने इसको यहाँ पे 120 स्विच किया हुआ है। आपको मैं एक बार रिफ्रेश रेट दिखा देता हूँ।
तो आप यहाँ पे देखिए मैंने इसको 120 यहाँ पे रखा हुआ है, तो ये 120 ऑटोमेटिक होना चाहिए, लेकिन अभी कुछ 1-2 सेकंड के बाद ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे 60 पे के ऊपर आ जाता है। तो ये चीज़ यहाँ पे काफ़ी गलत है। आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, ये यहाँ पे आप 120 को अभी आप यहाँ पे देख सकते हो ये 60 के ऊपर आ गया है। कैमरा ऐप को ओपन करता हूँ तो ऑटोमेटिक यहाँ पे 60 के ऊपर आ गया है। तो मैंने इसको स्मार्ट स्विच करने के लिए नहीं बोला है, लेकिन स्टिल ये यहाँ पे स्मार्ट स्विच कर रहा है। अगर मैं यहाँ पे स्मार्ट स्विच को यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो फिर तो यहाँ पे वो 60 के ऊपर आएगा ही आएगा, लेकिन यहाँ पे उसमें भी आपको देखने को मिलता है। तो ये चीज़ यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। अगर मैं सिस्टम को यहाँ पे बोल रहा हूँ कि 120 ऑलवेज रहे तो मुझे 120 ऑलवेज मिलना चाहिए। तो ये चीज़ यहाँ पे मुझे OnePlus में भी देखने को मिली है। जैसे मैंने यहाँ पे कैमरा ऐप को ओपन किया तो ये 60 के ऊपर आ गया। तो भाई मुझे यहाँ पे 60 नहीं चाहिए, मुझे 120 ही चाहिए। तो ये कुछ ऐप्स में भी यहाँ पे दिक्कत देता है। और बेसिकली होता क्या है कि कुछ ऐप्स में यहाँ पे जब मैं क्लिक करता हूँ तो ऑटोमेटिकली 60 के ऊपर चला जाता है। कुछ यहाँ पे जो इनकी सिस्टम की डिफ़ॉल्ट ऐप रहती हैं, जैसे मैं अभी कैलकुलेटर के ऊपर भी मैं जाता हूँ, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अभी आप यहाँ पे कैलकुलेटर के ऊपर हो तो 120 यहाँ पे शो हो रहा है, लेकिन कैमरा में जाऊँगा तो 60 हो जाएगा। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो OnePlus मुझे यहाँ पे बहुत कम यहाँ पे 60 में आता हुआ दिखा है, लेकिन वो स्विच करता है बीच बीच में। लेकिन iQOO 9T मुझे यहाँ पे काफ़ी जगह के ऊपर 60 में आता हुआ दिखता है। जब भी मैं फ़ोन को यहाँ पे आइडल छोड़ देता हूँ तो 60 में आ जाता है। हालांकि ये अच्छी बात है, बैटरी आपकी यहाँ पे कम कंज्यूम होती है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे सिस्टम को इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ 120 की, तो 120 वहाँ पे डेफिनेटली होना चाहिए। तो बाकी स्क्रॉलिंग की बात कर लेते हैं। जैसे मैंने दोनों फ़ोन्स में मोर देन 170 ऐप्स यहाँ पे लगा के रखी हुई हैं, किसी भी तरह का कोई लैग देखने को नहीं मिलता। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, दोनों की UI बहुत यहाँ पे स्मूथ दी गई है। किसी भी तरह का आपको ये नहीं लगेगा कि हाँ भाई मैं यहाँ पे फ़ोन चला रहा हूँ वो हैवी हो गया है। दोनों की यहाँ पे स्पेस बहुत यहाँ पे फिल कर रखी है मैंने, आप यहाँ पे चेक खुद ही कर सकते हो। तो ऐसे में भी डिवाइस जो है वो दिक्कत आपको नहीं देगा। एक मुझे यहाँ पे iQOO का और फीचर बहुत पसंद है, जब भी यहाँ पे इसके ऊपर बिल्कुल डायरेक्ट सनलाइट आती है तो जो आपको यहाँ पे कलर देखने को मिल रहे हैं इसको बहुत ही लाइट ग्रे में कर देता है। तो यहाँ पे जो अल्फ़ाबेट्स भी रहते हैं उनको थोड़ा सा ऐसा दिखाता है कि आपको विजिबिलिटी में ज़्यादा आसानी हो। तो ये चीज़ें मुझे OnePlus में देखने को नहीं मिली है। इसके अलावा यहाँ पे दोनों ही डिवाइस में आपको क्लोन ऐप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे मैं यहाँ पे स्नैपचैट को यहाँ पे होल्ड करके रखूँगा तो यहाँ पे ऐप क्लोन का ऑप्शन मिलता है, तो इंस्टेंटली आपकी ऐप जो है वो क्लोन में आ जाती है। सिमिलरली यहाँ पे भी आपको वैसे ही ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसके लिए आपको तो OnePlus में आपको ऐप क्लोनर करके यहाँ पे एक सेटिंग में ऐप क्लोनर करके एक चीज़ रहती है, वहाँ पे जाना पड़ता है। तो वहाँ पे आप क्लिक करोगे तो जाके आप उसको क्लोन कर सकते हो। जैसी फंक्शनैलिटी यहाँ पे रहती है ऐप क्लोन की यहाँ पे 9T में iQOO वाले डिवाइस में, वैसे ही यहाँ पे Oxygen OS में देखने को मिलती है। कोई ज़्यादा आपको खास चीज़ें इसमें देखने को नहीं मिलती हैं एक्स्ट्रा। तो ये भी दोनों में बहुत अच्छा यहाँ पे फीचर दिया गया है। तो ये तो थी एक वीडियो यहाँ पे Funtouch OS versus Oxygen OS। मैंने आपको दोनों ही डिवाइसेस में मैंने बताया कैसा काम करता है, कैसे यहाँ पे कस्टमाइजेशन अवेलेबल है। मुझे बग्स यहाँ पे ज़्यादा देखने को नहीं मिले हैं दोनों डिवाइसेस में, जो मिला मैंने आपको बता दिया। और जब भी बग्स आएंगे, मेजर बग्स की बात कर रहा हूँ, अगर कोई मुझे मेजर बग्स दिखेगा तो मैं डेफिनेटली एक वीडियो लेके आऊँगा आपके लिए, ताकि आपको भी आसानी रहे चूज़ करने में अपना ऑपरेटिंग सिस्टम। तो FunTouch OS अभी पॉलिश हो रहा है और भी आगे पॉलिश होकर आपको बहुत अच्छे से काम करता दिखेगा। वहीं Oxygen OS Color OS के साथ मर्ज हो ही चुका है, तो ऊपर आपको सिर्फ एक स्किन देखने को मिलती है Oxygen OS के पीछे वो सारा कलर OS ही चलता है। तो ये तो थी मेरी आज की video Funtouch OS versus Oxygen OS। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सारे फीचर्स यहाँ पे पसंद आए होंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो देखने से थोड़ी सी भी हेल्प हुई है तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं, ताकि ऐसा कंटेंट और ऐसा यहाँ पे लेंथी वीडियो मैं आपके लिए और आगे लाता रहूँ। तो मिलते हैं एक ऐसी नहीं धमाकेदार वीडियो में, तो तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।